गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स लास्ट क्लास में हम आयू पीसी नॉमनक्लेचर ओफ एलकेंज पढ़ रहे थे आज उसी टोपिक को आगे कंटिन्यू करते हुए नेक्स्ट वीडियो में लेखाया हूं ठीक है देखना सम प्रिफिक्सिज और ब्रांचिस और रैडिकल द उनकी जो नाम होते हैं प्रिफिक्सिज में उनका डिसक्शन करने आज कुछ देखना जैसे एक एलकें में से एक हईड्रोजन कम कर देते हैं तो वो क्या बनता है अलकाइल बनता है जैसे मान लो कोई पेरेंट चेन है पेरेंट चेन पे शीएस्ट्री ग्रूप लगाया तो इसे प्रोपाइल कहेंगे या फिर इसे एनप्रोपाइल भी कह सकते हैं पी क्या है पी पेरेंट चेन है देखना सीएस्ट्री शीएस्ट्री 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 लगाया तो इसे क्या कहेंगे एथाइल कहेंगे अब देखो यह प्रो methyl group, 163 इदर 163 group इदर, तो इतने group को क्या करते हैं, इतने group को isopropyl करते हैं इतने group को isopropyl करते हैं और अगर IUPAC nomenclature इस branch का अगर इस branch का IUPAC nomenclature कया जब्याइद, देखो parent का लग लो, सासी-साद अगर इस branch inten का भी IUPAC nomenclature किया जब्याद तो यह parent पे जुड़ी होगी, जहां से यह parent पे जुड़ी हो, उसको number 1 दिया, अगले item को number 2 दिया, अब एक चीज़ देखना, अब यह कितने carbon की chain होगी, दो की, अगर यही parent होता, तो दो carbon की chain को saturated system में क्या कहते है, इथेन, saturated system में दो carbon के parent को क्या कहते है, इथेन कहते है, लेकिन देखना, यहाँ पे यह prefix में जुड़ा है, यह substitute है, तो इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे, इथाई, अच्छा, one position पे क्या लगाईए, CS3 group, one position पे लगाईए, CS3 group, तो इसको क्या कहेंगे, one पे methyl लगा है, और यह दो carbon की chain है, इथाई, तो IUPAC के according, इस prefix का, इस prefix का, यह नाम हो गया, one methyl, इथाई, या फिर, isopropyl, अगले example को देखते है, अगले example देखना, यह चार carbon की chain है, चार carbon, जब parent पे linear fashion में जुड़े हैं, तो उसका, उसका जो prefix में नाम एड़ करेंगे, वो enbutile, ठीक है, अब यह चार carbon की chain linear भी हो सकती है, और भी दूसरे fashion होते हैं, इस चार carbon की chain को जोड़ने के, देखना, यह चार carbon की chain में, तीन carbon तो सीधे जुड़े हो, और यह चोथा carbon पहले वाले पे जुड़ा हो, चोथा carbon पहले वाले पे जुड़ा हो, तो देखना, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं इस prefix को कहेंगे secondary butile क्यों secondary butile क्यों यह जो carbonate secondary है यह जो carbonate secondary है इसलिए इसको secondary butile का अब एक चीज देखना जरूरी नहीं है हम secondary butile के हिसाब से इसका nomenclature करें हम IUPAC के हिसाब से भी कर सकते हैं तो देखो यह parent है इस parent पे यह जो prefix लगाए या फिर यह जो substituent लगाए इसको prefix में डालेंगे इसलिए मैं इसे prefix बोल रहा हूं वैसे ही substituent है यह जो substituent लगाए इसको देखना इसकी भी numbering करेंगे इसका नाम देने के लिए IUPAC का recording देखना इसमें भी longest carbon chain को डूननेगे देखना longest carbon chain इसमें 3 carbon क एक दो और तीन तो तीन carbon की chain को इसको क्या बोलेंगे प्रोपाइल बोलेंगे अगर यह parent होता तो क्या बोलते saturated वाले में प्रोपेन बोलते लेकिन यह prefix में है यह substituent में है तो इसको क्या बोलेंगे प्रोपाइल बोलेंगे प्रोपाइल बोलेंगे अच्छा उसके बाद द और यह तीन कार्बन की चेन फ्रोपाईल तो आयू पीएसी के अकोर्डिंग यह नोमन के लिए चलोगा इसका और वैसे जनरल नेम में जाएं तो इसको सेकेंडरी बूटाइल करते हैं अगला देखना अगर यह चार कार्बन की चेन पेरेंट पे कुछ इस फैशन में जुड़ी हो तो इसको कहेंगे आईसो ब्यूटाइल और पेरेंट पेरेंट की आयू पीएसी के अकोर्डिंग अगर इसका नेमिंग करें तो देखना वन टू त्री तू मिथाइल दोपे मिथ मिथाइल ग्रूप और यह तीन कार्बन की पेरेंट बन जाएगी सब्स्ट्रिक्वेंट वाली तो इसे कहेंगे प्रोपाइल तू मिथाइल प्रोपाइल या फिर आइसो ब्यूटाइब अब देखना अगर यह चार कार्बन के चेन कुछ इस फैशन में जुड़ी हो इस प अगर नॉर्मल देखो तो इसको कहते हैं टर्श्री ब्यूटाइब और आयूपीसी के हिसाब से इस पेरेंट चेन पे लगे इस सब्स्टिट्वेंट का भी नाम देना चाहूं तो देखना यहां पर मैं लोंगस चेन एक और दो कार्बन के चुन सकता हूं तो दो कार्बन की इस सब्स्टिट्वेंट की चेन को मैं कहूंगा इथाईल जिसमें वन कार्बन पे दो मिथाईल ग्रूप लगें तो वन वन डाइमिथाईल और इथाईल वन वन डाइमिथाईल और इथाईल इतनी बात समझा रहे हैं तो यह कुछ प्रिपेक्शिंज है branches है जो आपको normally IUPAC nomenclature of alkan में as a substitute मिल सकती है as a substitute मिल सकती है लगी हुई यहाँ पर आपको कुछ बाते ध्यान देनी होंगी ठीक है एक बात तो यह कि जो मैंने red circle में name कर रखें देखना यह जो मैंने circled name है यह circle हो गया यह secondary butile हो गया ठीक है यह isobutile हो गया यह सारे कहें यह जो पुराने system के नाम है यह PSC का according हो है ठीक है और इसके अलावा जो नीचे मैंने नाम देख रखें जैसे यह 1-1 dimethyl ethyl 1 methyl propile यह सारे कहें यह नए nomenclature के हिसाब से नाम है ठीक है यह सरकल्ड वाले भी हम इस्तमाल कर सकते हैं accepted है यह से कोई बात नहीं है लेकिन IUPAC कहते हैं अगर IUPAC के according ही करें नomenclature तो ज़्यादा preferable होता है इसके अलावा इसके अलावा एक बात जो और हमें ध्यान रखने होगी कि parent chain पे देखना दो तरह के subscribe होता है अलकाई चेन के दो तरह के subscribe हो सकते है एक तरह के subscribe जो होगे वो simple subscribe होगे जैसे देखो parent chain पे methayle ओग लग गया parent chain पे ethayle ओग लग गया यह होगे simple subscribe है ठीक है अगर दो methyl methyl ग्रूप लग गए तो हम उसके लिए डाई मिथाइल यूज करते हैं तो डाई वर्ड यूज होगा तीन मिथाइल लगे तो ट्राई मिथाइल हो गया दो इथाइल लगे तो डाई थाइल यानि अगर parent chain पे simple subsequent की repetition होती है तो उस repetition को दिखाने के लिए डाई ट्राई टेट्रा वर्ड का यूज किया जाता है डाई ट्राई टेट्रा पेंट्रा मानलो parent chain है दो मिथाइल ग्रूप है तो आप कैसे दिखाते हो मानलो पहली हो चोती पोजिशन पे है तो वन फो डाई मिथाइल लिखते हो ठीक है दूसरी तरह के जो सब्स्टिट्राइट आते हैं वो होते हैं complex सब्स्टिट्राइट simple complex सब्स्टिट्राइट कौन से होते हैं जिसमें parent chain के अलावा हमें नाम देने की जुड़त है देखना इसका मैंने अभी आपको बता है one two numbering करके नाम देना पड़ेगा अगर IUPAC की अकोणिंग देगे इसका भी मैंने आपको बता है IUPAC की अकोणिंग नाम देगे तो numbering करके देना पड़ेगा यह ऐसे सब्स्टिट्रीट komplex सब्स्टिट्राइट कराते हैं इन दूसरी बात दूसरी बात यह कि अगर यह complex subsequent repeat होते हैं तो इनके लिए die try tetra word repetition होने की situation में नहीं use किया जा सकता क्यों ते को यह tertiary butile वाला है complex subsequent IUPAC के इसाब से die try तो इसी के अंदर आ गया इसके नाम के अंदर आ गया और अगर यह repeat होगा तो मैं इसके बाहर भी मैं ऐसा नहीं लिख सकता two, four, die और फिर यह आगर यह group दो बार आ गया तो तो मुझे जब यह repeat होगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा मुझे इसके लिए bis, tris, tetra, kis, etc. इन सब words का use करना पड़ेगा मैं simple से इतनी बात कहना चाहता हूँ कि जब simple substituent repeat होंगे तो उनके लिए die, tris, tetra, word use होंगे जब complex substituent repeat होंगे तो उनके लिए bis, tris, tetra, kis words use होंगे और substituent यह दो ही तरह के हो सकते हैं तो simple यह फिर complex ठीक है? एक चीज़ जोर जब यह simple substituent होगा तो यह die, tris, tetra, word alphabetical order में consider नहीं होगा बात समझाई? लेकिन जब यह complex substituent होगा तो die, tris, tetra, word alphabetical order में consider होगा alphabetical order में consider होगा simple substituent के case में नहीं होगा complex substituent के case में होगा consider एक और बात जो हमें ध्यान रखनी है जो मैंने अभी आपको some prefixes कराये थे उसमें मैंने आपको ISO लिखवाया था उसमें यह ISO वगरा जो होते हैं यह alphabetical order में consider होते हैं secondary और tertiary consider नहीं होते हैं इस बात को मैंने आपको explain करने के कोशिश किया है कि देखना die, tris, tetra, word जो हैं वो simple substituent के consider नहीं होते हैं alphabetical order में पर di, tr, tetra, complex, substituent वाले consider होते हैं इसके अलाबा ISO और new considered होते हैं alphabetical order में पर secondary और tertiary जो होते हैं वो words consider नहीं होते हैं alphabetical order में इस बात को मैं जब आगे एक example कराऊंगा तो मैं common example लेके बताऊंगा जिसमें यह सारे rules follow होंगे देखना एक यह मैंने example लेने की कोशिश किये जिसके basis पर मैं बहुत सारी बाते आपको explain कर सकता हूँ सबसे पहला काम क्या करेंगे सबसे पहला काम हम इसमें longest parent chain दूनेगे longest chain दूनेगे carbons की parent chain दूनेगे तो मेरे according यह chain देखना एक बार यह chain 10 carbon की जो है इसको मैं longest parent chain काऊँगा इसको मैं longest carbon chain या parent chain काऊँगा ठीक है अब numbering मैं केदर से इद भी देलू देखना एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस इदर से देलू तो भी सबस्टिटुएंट पांच जाएंगे इदर से देलू यह दोनों सबस्टिटुएंट पांच जाएंगे ठीक है अब इन दोनों सबस्टिटुएंट को देखना अगर मैं ऐजे बोल देखूं तो ये दोनों सब्स्ट्रिट्वेंट कैसे हैं कॉंप्लेक्स सब्स्ट्रिट्वेंट हैं अब इनका नाम देखना इनमें भी मुझे नंबरिंग देने की जुरत पड़ेगी इनमें मैं नंबरिंग दूँगा एसी इधर नंबरिंग दूँगा एसी इधर नंबरिंग दूँगा देखना बच्चो जो मैंने आपको रूल्स बताए वो मैं आपको इस एक्जाम्पल में समराइज करने की कोशिश करता हूँ सबसे पहला रूल है कि आपको लोंगेस्ट कार्बन चेन डूणनी है पेरेंट चेन डूणनी है जिसमें सबसे ज़्यादा कार्बन एटमस हो तो मेरे हिसाब से यह 10 कार्बन की चेन लोंगेस्ट चेन है जो मैं ढूंड सकता हूँ ठीक है, saturated है सारे में अपनी convenience के लिए यहाँ पर hydrogen atom नहीं जुड़ेंगे, जिस carbon पर जितने hydrogen atom accordingly जुड़ेंगे, जैसे इस carbon पर एक जुड़ेगा, इस पर एक जुड़ेगा, इस पर दो जुड़ेंगे, इस पर तीन जुड़ेंगे, carbon आपको पता है यह चारबॉन बनाता है, तो उसके according मैंने नहीं जुड़े हैं, जिस carbon के जितने bond पूरे हो रहे हैं, बाकी का hydrogen atom से, ठीक है, देखना, यह 10 carbon की penance है, इस पर देखना, चाहे मैं इधर से numbering करूं, चाहे मैं इधर से numbering करूं, number equally मिलना है, मैंने यह example इसी तरह design किया, देखना, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5, 6, 7, 8, तो जो substituents है, उनको जो numbering मिलनी है, वो 3, 4, 5, 6, 7, और 8 है, अब एक चीज़ जान देना, 3 और 8 पे लगने वाले substituents सेम है, 3 और 8 पे सेम है, 4 और 7 पे सेम है, और 5 और 6 पे सेम है, आपको सेम दिख रहे होंगे, ठीक है, 10 कार्बन की chain है, तो वर्ड रूट के इसाब से मैं इसको deck कह दूँ, और सारे, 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 जो है, saturated है, कोई unsaturation नहीं है, तो primary suffix में in जोड़ दूँ, तो यह क्या बन गया, 10 कार्बन की chain, deck in बन गया, ठीक है, अब मुझे क्या कर, कितना सा काम करना है, इन सारे substituoints के नाम गोंड़ने हैं, मुझे बताना, यह जो 4 और 7 पे substituoint जुड़ा है, इसको मैं methyl कह सकता हूँ, एक एक कार्बन का substituoint है, ठीक है, तो और, देखो, 4 और 7 पे जुड़े हैं, तो 2 हो गए, तो मैं ऐसे लिख दूँ, 4, 7, di-methyl, ठीक है, इतनी बाट ठीक है, दूसरा देखना, 3 और 8 पे जो substituoint जुड़े हैं, वो 2-2 कार्बन के हैं, वो 2-2 कार्बन के हैं, 2 कार्बन के substituoint एथाईल होता है, तो ऐसे कहा हूँ, 3, 8, di-ethyl, 3 और 8 पे, di-ethyl है, अभी मैं substituoints के नाम लिख रहा हूँ, जो substituoint यहां पे लिख रहा है, ठीक है, तीसरा देखना, तीसरा देखना है यहां पे, मैंने लिया, यह complex substituoint दोनों पे सेम है, 5 और 6 पे, ठीक है, अब एक चीज़ देखना, मुझे इस complex substituoint का नाम भी देना पड़ेगा, वैसे तो यह tertiary butyl है, IUPAC के according तो देखो, एक और दो, 1 पे यह दो methyl group, इस complex substituoint का नाम होगा, 1, 1, di-methyl, और इसमें जो parent यह दो carbon कहा तो, यह था यह, यह इस complex substituoint का नाम होगा, और कहां-कहां जुड़ा है यह, एक तो 5 पे जुड़ा है, और एक यहां 6 पे जुड़ा है, एक तो 5 पे जुड़ा है, और एक यहां 6 पे जुड़ा है, ठीक है ना, अब मुझे इन सब एक चीज़ जोड़ देना, कहां-कहां जुड ही आगया complex substituent का नाम लिखते ही तो मैं यहाँ पर ये substituent दो बार जोड़ा हुआ है इसके लिए word लिखूंगा bis इसके लिए word लिखूंगा bis मैं इसको थोड़ा सा प्रोपर लिए लिख देता हूं इसका नाम के लिखूंगा मैं 5 6 bis 5 6 bis 1 1 dimethyl ethyl यह इसका complex substituent का नाम है इसका मतलब 2 है और यह 5 और 6 इसकी location है कि कहां कहां है अब एक चीज़ देखना यह तीनों substituent के मैंने नाम लिख दिया अब मैं इसके इंसका पर नाम लिखने के कोशिश करता हूं देखना alphabetical order में मैंने कहा simple substituent का di-try consider नहीं होगा complex substituent का di-try consider होगा ठीक है क्यों जितने भी prefixes होता हूं को हम सबको हमें alphabetical order में लिखना है तो di-try इसका consider नहीं होगा इसका consider होगा इसके अलाबा यह जो bis tris होता है यह भी consider होता है यानि यहां पे जो नामे वो B से शुरूर है यहां पे जो नामे वो M से शुरूर है और यहां पे जो नामे वो E से शुरूर है तो पहले मैं B वाले को लिखूँगा फिर मैं E वाले को लिखूँगा फिर मैं M वाले को लिखूँगा देखना क्या लिखोंगा इसका नाम 56-bis-1-1-dy-methyl-ethyl इसके बाद ब्रैकेट बन इसके बाद इसको 3-8-dy-methyl-ethyl उसके बाद ये 4-7-dy-methyl और उसके बाद ये क्या लिखोंगा मैं डेकेट ये पूरा नाम बनेगा इस compound गा जो मैंने example आप लोगों को करवाने की कोशिश किये जिसमें almost सारे rules lowest low control तीक है बिस्ट्रिस वाला डाइट्राई वाली बाते सारी composite क्योंप दोत्पाइब gimball क्यास्ट्राई उसके बिसके लिए CCTV